Hello friends, RSSB के लिए डिक्टेशन नंबर 58 स्टार्ट होगी 5 सेकेंड बाद। स्टार्ट। वर्तमान काल में कौमी एकता अथवा राष्ट्रीय एकता को लेकर काफ़ी विवाद चल रहा है। भारत की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को देखा जाए तो प्राचीन काल में यहाँ अनेक गणराज्य थे और उसमें भौगोलिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक कारणों से पारस्परिक सहयोग एवं एकता थी और उस एकता के कारण वे गणराज्य संघ अजेय थे। लेकिन वर्तमान काल में संप्रदायवाद, भाषावाद, जातिवाद, वर्गवाद, आतंकवाद, नस्लवाद एवं क्षेत्रवाद आदि का राजनीतिक कुचक्र चलने से राष्ट्रीय एकता की जो हानि हो रही है वह अत्यंत शोचनीय है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हमारे देश में लोकतंत्र की प्रतिष्ठा हुई। शासन व्यवस्था में किसी जाति विशेष या धर्म विशेष को प्रमुखता न देकर सभी देशवासियों को समानता का अधिकार दिया गया और राजनीतिक, वैचारिक एवं आर्थिक समानता का सिद्धांत अपनाकर राष्ट्रीय एकता को मजबूत किया गया। भारत की इस स्थिति को देखकर पाकिस्तान आदि कुछ राष्ट्र इससे ईर्ष्या रखते हैं और वे प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप में भारत की एकता को कमज़ोर करना चाहते हैं। यह सत्य है कि जब भी भारत पर आक्रमण हुआ है, सभी भारतीयों ने एकता तथा राष्ट्रीयता का परिचय दिया। संकट काल में यहाँ के हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आदि सभी धर्मावलंबियों ने क्षेत्रवाद, जातिवाद एवं सांप्रदायिकता से ऊपर उठकर राष्ट्रीय एकता व्यक्त की। पाकिस्तान ने जितनी बार आक्रमण किया उसका भारतीयों ने मुंह तोड़ जवाब दिया। इससे हमारी राष्ट्रीय एकता मजबूत हुई है। इतना सब कुछ होने पर भी आज हमारे देश में राष्ट्रीय एकता का प्रश्न उतना ही प्रबल बना हुआ है, क्योंकि आज भी देश की सीमाओं पर शत्रुओं की छल कपटमयी कुचालें दिखाई दे रही हैं। कुछ बड़े राष्ट्रों की खुफिया एजेंसियां आतंकवाद को बढ़ावा दे रही है और उसके बल पर भारत की एकता को खंडित करने की चेष्टा की जा रही है। कहीं सांप्रदायिकता दंगे करवाए जाते हैं तो कहीं जातिगत विद्वेष भड़काया जाता है। कुछ कट्टर दृष्टिकोण वाले माफिया अपराधी हमारी सरकार एवं आज जनता के साथ छद्म युद्ध चला रहे हैं। इन सभी कारणों से आज हमारी राष्ट्रीय एकता समस्याग्रस्त बन गई है। वर्तमान में सांप्रदायिकता एवं क्षेत्रीयता के कारण राष्ट्रीय एकता को हानि पहुंचाई जा रही है। मानवता विरोधी लोग संप्रदायवाद एवं आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। कुछ लोग जातिवाद, वर्गवाद एवं क्षेत्रवाद आदि को बढ़ावा देकर देश की एकता को कमज़ोर कर रहे हैं। पूर्वोत्तर भारत तथा जम्मू कश्मीर में प्रायोजित आतंकवाद और क्षेत्रवाद चल रहा है। कुछ राज्यों में नक्सलवाद फैल रहा है। ये सभी घटनाएँ हमारी राष्ट्रीय एकता को विखंडित कर रही है। अतएव हमें अभी सावधान रहना चाहिए। अपने लोकतंत्र की स्थिरता, स्वतंत्रता की रक्षा और राष्ट्र के सर्वतोमुखी विकास के लिए राष्ट्रीय एकता की महती आवश्यकता है। संक्षेपतः भारत में जब जब राष्ट्रीय एकता की न्यूनता रही, तब तब विदेशी शक्तियों ने यहाँ अपने पैर जमाने की चेष्टा की और हमारी आपसी फूट का उन्होंने पूरा फ़ायदा उठाया। अब स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत में अनेकता में एकता का स्वर गूंजने लगा है। उसकी रक्षा के लिए आज राष्ट्रीय एकता की महती आवश्यकता है। पैरा स्मारक के शिलान्यास समारोह में अत्यंत दर्दनाक दृश्य उपस्थित हो गया। निसंदेह यह स्वाभाविक था, क्योंकि इसकी पृष्ठभूमि में हजारों सैनिकों का बलिदान था। अचानक ही एक शोक की लहर लोगों के हृदयों में छा गई और वे शोचनीय मुद्रा में पत्थरों की तरह मौन होकर सिर झुकाए खड़े रहे। यह सद्भाव उनका सच्चा स्मारक था। जिस कर्तव्य निष्ठा का परिचय देकर उन्होंने सांघातिक संकटों का सामना करते हुए घातक अस्त्रों के आगे अपने सीने तान दिए, उसी सद्भावना से समूचा राष्ट्र आज इनके प्रति नतमस्तक होकर खड़ा है और अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता है। इतिहास उनकी गवाही देगा, जिनके सराहनीय प्रयत्नों से विद्रोहियों को विफलता का मुँह देखना पड़ा और भारत माता का मस्तक ऊँचा उठा। शताब्दियों तक उनका नाम इस धरती पर गूंजता रहेगा। हमारे देश में अनेक जातियाँ और संप्रदाय होते हुए भी शहीदों के लिए सर्वोच्च स्थान है। चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे किसी जाति, संप्रदाय या धर्म का हो, बिना किसी भेदभाव के शहीद हमारे लिए पूजनीय है, जो हमारी सीमाओं के रक्षक हैं, जो राष्ट्र की रक्षा के लिए अपने प्राण न्यौछावर करने के लिए उद्यत हैं, जो संकट की घड़ी में अपनी परीक्षा में खरे उतरे, वे भारत माता के सच्चे सपूत हैं। उनके प्रति संपूर्ण राष्ट्र आज भी नतमस्तक है और भविष्य में भी रहेगा। शिक्षा वास्तव में व्यक्तित्व गढ़ने वाला कोई यंत्र नहीं है, बल्कि वह क्रिया है। उससे शिक्षुक के निजी विशिष्ट ज्ञान को मान्यता मिलती है। शिक्षा से व्यक्ति को ऐसा सुयोग प्राप्त होता है कि वह शिक्षा संबंधी ऐसी विचारधारा प्रस्तुत करे जो लोकतंत्र का दृढ़ आधार बना सके। लोकतंत्र में राष्ट्रीय जीवन का भविष्य उन विचारों और सिद्धांतों पर निर्भर करता है जो व्यक्ति के विकास और वृद्धि में सहायता पहुंचाते हैं और इसके वास्तविक लक्ष्यों और उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए व्यक्ति को सन्नद्ध करते हैं। शिक्षा का अर्थ यह नहीं है कि ऐसी प्रशिक्षण व्यवस्था को थोपा जाए जो औद्योगिक, आर्थिक या राजनीतिक विचारधारा को सम्मुख रखकर निश्चित की गई हो। लोकतंत्र में शिक्षा का मूल सिद्धांत बच्चे को इस योग्य बनाना है कि वह बड़ा होकर राष्ट्र का योग्य नागरिक बन सके। लोकतांत्रिक प्रक्रिया को अधिक से अधिक न्यायोचित बनाने में नागरिकों का कुशल तथा हार्दिक सहयोग नितांत आवश्यक है। लोकतांत्रिक तरीके से ही सच्चे अर्थ में हमारे देश की प्रगति संभव है। पैरा। आप ज्ञान और चेतना के अग्रदूत हैं। संभावना के विराट महासागर में एक नई लहर। दरवाजे के उस पार एक दुनिया है जो नए नेतृत्व, नए आइडियाज़ के लिए व्याकुल है। मैं तीस वर्षों से वहाँ हूँ। वह जंगली बिल्ली है, वह आकर लाड़ दिखाएगी, जब तक कि आप उसे उठाकर थपथपाने नहीं लगते और फिर अचानक आपके चेहरे पर पंजा मार देगी। सही है? कई बार यह बुरा अनुभव होता है, पर चलता है। डर आपकी ज़िंदगी का एक और खिलाड़ी होगा, लेकिन आप तय करेंगे कि यह कितना होना चाहिए। आप भविष्य की चिंता करते पूरी ज़िंदगी बिता सकते हैं, पर सब कुछ इस पल में है और उसमें लिए गए फैसलों में, जो प्रेम या भय पर आधारित होंगे। हम में से इतने सारे लोग व्यावहारिकता के नाम पर भय का रास्ता चुनते हैं। स्टॉप।